हम अपने फॉन में कोई application चला रहे होते यानि कोई app चला रहे होते और एप चलाते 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 ऑटोमेटिक हो जाता है यानि home screen पर जाता है जैसे हम YouTube चला रहे है WhatsApp चला रहे है Facebook चला रहे है या कोई भी banking अप जैसे phone pay, Paytm या कुछ भी चला रहे है और वह ऊटोमेटिक चलते चलते बैक होके होमी स्कीन पर आता है ऐसा बहुत लोग के साथ होता है बहुत फॉन में होता है और जब ऐसा होता ना तो सच में दिमाग ख़रा हो जाता है क्यों हम किसी को पैसे ट्रांसपर कर रहे हैं उसमें एकाउंट नंबर डाला है बड़ी केस्टूमर आते हैं क्योंकि यह प्राइब्लम सिर्फ आपको नहीं बहुत लोगों के फॉन में होती है यानि कि 95% लोगों में यह प्राइब्लम होती है और दोस्तों कई बार तो ऐसा होता है कि हम किसी एप को उपन करना चाहते हैं और वो फिर बंद हो जाता है फ़र open करते हैं फिर बंद हो जाता मतलब उस टाम पे वह क्ली सैंग Graduate तो चलके यह क्लव से वीडिवाइच और आप देख रहें हैं आपको मैई एक मिशन है जो मारकेट मेलूट मची है जो लोगों को ठगा जा रहा है, आप से सिर्फ उसी काम का जाइज पैसा लिया जाए, जो काम आपके फॉन में हो रहा है, तो फ्रेंड्स क्या आप लोग इस मिसल में मेरा साथ दोगे, अगर हां, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, और हो सके तो सेर भी कर दे तो वो कभी एक आज बार अपने आपको रिफ्रेस्स कर लेता है, जिससे कि उसकी स्पीड थोड़ी तेज हो जाए, तो उस वज़े से कभी कभी एप्लिकेशन क्लोज हो जाते हैं, तो यह एक नॉर्मल बात है, लेकिन अगर यह प्रोब्लम आपके फॉन में बार बार आ र नाम करना है, प्लेट करने के बाद आपको ऑपटेट करने के बार यह प्रोब्लम हो जाएगा, लेकिन अगर ऐसा करने से भी आपकी problem solve नहीं होती है तो simple से आपको उस app को uninstall कर देना है अगर uninstall करने का option नहीं आ रहा है क्योंकि कुछ application ऐसे होते हैं जो phone के system की application होते हैं जिनको uninstall नहीं कर सकते तो उनके लिए simple आपको setting में जाके application में जाके उस app को खोल गए और उसका data clear data बस उससे आपकी problem solve लेकिन अगर आपकी problem अभी भी solve नहीं होती है तो आपको क्या करना है अपने phone की setting में जाके about phone में जाके और phone को update कर देना सो परसेंट ऐसा होगा कि आपके phone में कोई update आया होगा और आपका पुरानी software का version है उस वर्जन में कुछ application सही से काम ना करती हो इसलिए आपके phone में जो नया जाएगा reset settings restore factory data के नाम से भी होता है तो आपको अपने phone को restore करना लेकिन ध्यान रहे आपको अपने phone में जो Gmail ID है और उसका password है वो याद होना चाहिए reset करने से पहले ध्यान रखना अगर याद नहीं है तो अपने phone की setting में जाके accounts में जाके और Gmail ID और पासवर्ड को remove कर देना जिससे कि अगर आप अपने phone को reset करते हो तो वो जब चालू होगा reset होने के बाद तो आप से Gmail ID और पासवर्ड बागेगा और उनको आप पहले अगर अब भी आपके phone की problem solve नहीं होती है तो अब आपको अपने phone को hard reset करना पड़ेगा अब आपको यूट्यूब करना है यूट्यूब ओपन करने के बाद उसमें अपने model का नाम लिखना है जैसे कि आपका Samsung का M31 है जो भी आपके phone का model है ठीक है तो आपको यूट्यूब पर सर्च में लिखना है अपने model का नाम और उसके पीछे लिख देना hard reset simple YouTube पर वीडियो आजाएगी कि आपको अपने phone को hard reset कैसे कैसे करना उसके बाद आपकी problem हो जाएगी ध्यान देना कि hard reset करने से आपकी problem 99.9% ठीक हो जाएगी लेकिन अगर ऐसा करने से भी आपकी problem solve नहीं होती है तो यह समझ लेना कि आपके phone का जो software है वो corrupt हो गया है तो आपक आपके पास laptop है तो आप देख लोगे YouTube पर डालेगे कि अपने phone में software कैसे डालना है लेकिन अगर आपके पास laptop या computer नहीं है तो आपको simple साफ पर जाना पड़ेगा और वहां पर जाके आपको software डलवाना पड़ेगा software का मैं आपको प्राइज बतातो कम से कम 200 रुपे होता है फोन को खोलना पड़ता है तब जागी software होता तो उनका 300 400 500 800 रुपे तक भी software का rate होता है लेकिन वह special model है और महेंगे model होते हैं उन्हीं में इतना खर्चा आता है ने तो 200 रुपे में आपकी ये problem software डलवाने की इससे solve हो जाती है आसा करता हूं आपको जानकारी अच् दिसकस नहीं करिए तो आप comment कर देना या फिर आपकी कोई ऐसी problem है आप चात्यों कि उसके वीडियो बनाई जाए तो वह भी आप comment कर देना मैं कोसिस कर दूंगा next video उसी topic पर बनाओ तो friends मिलते हैं किसी next video में एक नई problem के साथ और उसके समाधान के साथ